फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे African American athlete Jesse Owens की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है my greatest Olympic prize. Friends, ये जो स्टोरी है ये एक ट्रू स्टोरी है, एक सच्ची घटना पर आधारित है और Jesse Owens की एक ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट की तरह है, जो उनका एक्सपीरियंस हुआ था ट्रू फ्रेंडशिप का बर्लिन ओलंपिक्स 1936 में। उसी के बारे में उन्होंने यहाँ पर लिखा है इस शॉर्ट स्टोरी में कि सच्ची दोस्ती क्या होती है। Friends, Berlin Olympic 1936 Jesse Owens के लिए इसलिए भी स्पेशल था क्योंकि उन्होंने इसमें फोर गोल्ड मेडल्स जीते थे, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात थी। उन्होंने ये gold medals 100 metre race, 200 metre race, long jump और 4 into hundred metre relay race, इन चारों ही जो ओलंपिक इवेंट्स थे उनमें जीते थे। इस स्टोरी में बताया गया है कि कैसे ट्रू फ्रेंडशिप जो होती है ये लोगों के विचारों को बदल देती है, कैसे उन्हें सच्चे रास्ते पर, सही रास्ते पर ले आती है। और साथ ही यहाँ पर टेम्परामेंट को भी डिस्कस किया गया है कि कैसे लोगों को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है और उनका जो गुस्सा होता है वो उनसे गलतियाँ करवाता है। कई बार ऐसी गलतियाँ जो शायद उनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ जाएं। तो इसी के अराउंड ये पूरी शॉर्ट स्टोरी है। फ्रेंड्स, Jesse Owens का पूरा नाम था जेम्स क्लीवलैंड Jesse Owens. उनका जन्म हुआ था 12 सितंबर 1930 में और उनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1980 में। वो एक अफ्रीकन अमेरिकन ट्रैक और फील्ड एथलीट थे और ओलंपिक गोल्ड मेडल उन्होंने चार बार पाया था। 1936 के ओलंपिक गेम्स में उन्हें चार गोल्ड मेडल्स मिले थे। साथ ही उन्हें और भी कई अवार्ड्स दिए गए, जैसे silver Olympic order, AP athlete of the year, congressional gold medal, ये सभी अवार्ड्स उन्हें दिए गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है 1936 के बर्लिन ओलंपिक्स से। यहाँ जर्मनी में ये ओलंपिक गेम्स हो रहे थे और जर्मनी के चांसलर उस समय में एडोल्फ हिटलर थे, जो कि अपनी कंट्री में ओलंपिक्स की बहुत ज़्यादा तैयारी करवा रहे थे। वो पूरी दुनिया को दिखाना चाहते थे कि जो आर्यन रेस है वो बाकी सभी रेसेस से बेटर है, उनसे ज़्यादा अच्छी है, और इसलिए वो चाहते थे कि ज़्यादातर जो गोल्ड मेडल्स हों वो उनके कंट्री के जो आर्यंस हैं, जो नाजीज़ हैं, वो जीतें।
मगर ये जो Jesse Owens थे, इनका दिमाग इस तरह की बातों को नहीं मानता था। ये एक अफ्रीकन अमेरिकन थे और अपनी पूरी लाइफ इन्होंने रेसिज्म को बहुत ज़्यादा झेला था। उसके कारण इन्होंने कई तरह की प्रॉब्लम्स फेस की थी। तो इसलिए ये एक तरह से कह सकते हैं कि डिटरमाइंड थे खुद को प्रूव करने के लिए और साथ ही ये प्रूव करने के लिए कि हिटलर की ये जो थ्योरी है कि आर्यंस जो नाजीज़ हैं वो बेस्ट हैं, इसे वो गलत साबित कर दें। और साथ ही उन्होंने ये भी डिसाइड किया था कि इस बार की ओलंपिक्स में वो कम से कम एक गोल्ड मेडल तो ज़रूर ही जीतेंगे। और इस तरह की सोच को रखकर, इस तरह की गोल को अपने माइंड में रखकर उन्होंने कई सालों तक, यहाँ तक कि सिक्स इयर्स तक उन्होंने लगातार खुद को ट्रेन किया, एक रूटीन को फॉलो किया और इतनी अच्छी तरह से उन्होंने खुद को तैयार किया कि उन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। 26 feet 8 whole one by four inches running का उन्होंने अपने यूनिवर्सिटी में एक रिकॉर्ड बना दिया। और सभी के मन में ये बात थी कि कहीं ना कहीं Jesse Owens जो हैं वो इस बार की ओलंपिक में एक गोल्ड मेडल ज़रूर जीतेंगे। लेकिन जब ये Jesse Owens बर्लिन पहुँचे और वहाँ पर ओलंपिक की ट्रायल गेम्स चल रही थी तो वहाँ पर वो एक German athlete से मिले जिसका नाम था Luz Long. अब ये जो Luz Long थे, इन्होंने भी काफ़ी मेहनत करके काफ़ी अच्छे से तैयारी की थी और ये भी लगभग 26 फीट प्रैक्टिस ट्रायल्स में 26 फीट का लीप ले रहे थे, जिसे देखकर ये जो जेस थे ये बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित थे कि इतनी हाई लीप्स जो हैं वो कैसे एक जर्मन इंसान ले रहा है। तो उन्हें आगे चलकर पता चला कि हिटलर जो हैं, एडोल्फ हिटलर, उन्होंने Luz Long को बिल्कुल अपने क्लोज रखा हुआ है और हिटलर को बहुत उम्मीद है कि Luz Long जो हैं वो गोल्ड मेडल ज़रूर ही जीतेंगे। तो ये सोचकर ये जो Jesse Owens हैं, इनके माइंड में Luz Long के लिए एक गलत पिक्चर बन गया, एक गलत इमेजिनेशन बन गई और उन्होंने डिसाइड किया कि चाहे कुछ भी हो जाए ये Luz Long को नहीं जीतने देंगे, बल्कि खुद ही जीतेंगे, खुद ही गोल्ड मेडल हासिल करेंगे। लेकिन कहते हैं ना कि गुस्से में सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स होती हैं और ऐसा ही कुछ Jesse Owens के साथ भी हुआ। जब ट्रायल गेम्स चल रहे थे तो पहले दो लीप में जेस से गुस्से में आकर बहुत सारी मिस्टेक्स हो गई और उन्होंने क्या किया, वो थोड़ी-थोड़ी दूरी से जो बेंच मार्क था जहाँ तक उन्हें जंप करना था वो वहाँ नहीं पहुँच पा रहे थे। इस तरह से काफ़ी समय बीतने के बाद उन्हें इस बात का अंदाज़ा हुआ कि ये सारी गलतियाँ उनसे इसलिए हो रही है कि वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं और उन्होंने अपने बारे में सोचा कि क्या मैं 3000 मील दूर यहाँ जर्मनी इसलिए आया हूँ ताकि यहाँ इन ट्रायल्स में मैं मिस्टेक करूँ, गलतियाँ करूँ और अपना मजाक उड़ाऊँ। इस तरह की बात को सोचकर वो काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो गए थे और ज़मीन को किक कर रहे थे। लेकिन अचानक ही उन्हें अपने कंधे पर एक हाथ महसूस हुआ और जब उन्होंने मुड़ कर देखा तो वो हाथ और किसी का नहीं, उनके जो जर्मन राइवल थे, जो जर्मन कंपटीटर थे Luz Long, उनका था। Luz Long ने पहले ही अटेम्प्ट में फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर लिया था और वो आकर के जेसी से पूछ रहे थे कि आखिर क्या रीज़न है जो जेसी इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं। उन्होंने जेसी से हैंडशेक किया, उसे एनकरेज किया और साथ ही उसे एडवाइस दी कि जेसी जो हैं वो कुछ इंचेस पीछे से अपनी रनिंग को स्टार्ट करें तो वो ज़रूर ही ट्रायल्स के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। और जेसी ने उनकी बात मानी और फाइनल्स के लिए वो क्वालिफाई कर गए। उस रात जैसे लूज से मिले और उन्होंने लूज का शुक्रिया किया उनकी एडवाइस के लिए और फिर दोनों में बातें चलने लगी अपने बारे में, स्पोर्ट्स इवेंट्स के बारे में और जो वर्ल्ड सिचुएशन है उसके बारे में। साथ ही उनके क्या बिलीव्स हैं, वो किस नज़रिए से देखते हैं दुनिया को, इन सभी चीज़ों को ये दोनों बैठकर डिस्कस कर रहे थे। जेसी को लूज़ के बारे में पता चला कि लूज़ जो है वो हिटलर की बातों से सहमत नहीं है, वो ये नहीं मानते कि आर्यंस जो हैं वो सबसे सुप्रीम हैं, उन्हें बेस्ट होना चाहिए। और इस तरह से जेस और लूज़ जो थे इन्होंने नोटिस किया कि इनकी जो थॉट्स है बहुत सिमिलर हैं और इनमें दोस्ती हो गई। लूज़ चाहते थे कि जेस जो हैं वो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दें जो हो सके, चाहे इसके लिए जेस खुद ही क्यों ना जीत जाएं, लेकिन लूज़ चाहते थे कि जेसी बहुत ही अच्छा परफॉर्म करें। अगले दिन जब स्पोर्ट इवेंट स्टार्ट हुए तो लूज़ ने खुद अपना ही पुराना रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया और ये देखकर जेसी के अंदर भी एक मोटिवेशन आई कि वो और भी ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करें। और इस तरह से इवेंट्स चलते गए। फाइनल जंप होने के बाद लूज जो थे वो पहले मैन थे, पहले आदमी थे जिन्होंने आकर के जेस को कॉन्ग्रेचुलेट किया। जेस ने जब भी गोल्ड मेडल जीता, लूज सबसे पहले आकर उनसे हाथ मिलाते थे, उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करते थे, और वो भी कब, जब हिटलर उन्हें देख रहे थे। हिटलर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया कि एक ब्लैक मैन गोल्ड मेडल जीत रहा है, लेकिन लुज ने इन बातों के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा और अपने हाल ही में बने बेस्ट फ्रेंड के लिए वो हमेशा चीयर करते रहे। जेस ने आगे चलकर इस ओलंपिक में चार गोल्ड मेडल जीते, लेकिन वो कहते हैं कि ये चारों गोल्ड मेडल उनकी लाइफ की बेस्ट विन्स नहीं हैं, बल्कि उन्होंने Luz Long की जो फ्रेंडशिप जीती, Luz Long से जो उनकी फ्रेंडशिप हो गई, ये उनके लिए ओलंपिक प्राइज़ है, ये उनका Greatest Olympic Prize है। और ये जो उनकी दोस्ती थी ये काफ़ी लंबी चली तब तक जब तक वर्ल्ड वॉर सेकेंड में Luz Long की डेथ नहीं हो गई।
ओवेंस यहाँ स्टोरी के एंड में एक छोटा सा नोट देते हैं कि Luz Long जो थे वो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का एक परफेक्ट एग्जाम्पल थे। ये जो मॉडर्न ओलंपिक गेम्स की शुरुआत हुई थी, उनका मकसद यही था कि ना सिर्फ स्पोर्ट्स को बढ़ावा दिया जाए, बल्कि जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती है उसे भी आगे ले जाया जाए और ये समझा जाए कि जीतना ज़रूरी नहीं है, कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना ये ज़रूरी है। और Luz Long ने ये बात को प्रूव कर दिया, अपने फ्रेंड के साथ हमेशा वो खड़े रहे और उसे मोटिवेट करते रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म होती है। बहुत ही इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल स्टोरी है। ये तो हमें बताती ही है कि किस तरह हमें मेहनत करनी चाहिए, साथ ही ये भी बताती है कि जो सच्ची फ्रेंडशिप होती है, ट्रू फ्रेंडशिप होती है, वो किसी की लाइफ को किस तरह से बदल देती है। तो फ्रेंड्स, ये थी Jesse Owens की short story my greatest Olympic prize. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।